जय हिंद साथियों डंबरू चैनल में आपका स्वागत है साथियों आज के वीडियो में हम सिखेंगे कि कैसे हैं अपने मुबाइल फोन की साहता से बड़ी आसानी से अपने अधार काड को पैन काड से लिंग कर सकते हैं साथियों अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख साथियों हमको अपने मुबाइल में कोई भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है वे ब्राउजर ओपन करने के बाद हमको गूगल में इंकम टैक्स डिपार्टमेंट की वेब साइट को टाइप कर लेना है www.incometaxindia.gov.in इसे हम सर्च कर लेंगे सर्च करते ही इंकम टैक्स डिपार्टमेंट की वेब साइट हमारे शामने उपन हो जाती है ये एक पपप आ रहा है इसको हमको क्लोज बटन पे क्लिक कर लेना है बाई तरफ चले आना है और वेब साइट को नीचे की तरफ थोड़ा सा स्क्रोल कर लेना है इसके बाद साथियों ये जो दूसरा अप्सन दिख रहा है लिंक आधार इस पर हमको क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद साथियों वेब साइट कुछ इस टाइप की ओपन होती है यहां पर हमको अपना पैन नंबर टाइप कर लेना है यहां पर हमको अपना आधा लिखा हुआ है उसको यहां पे टाइप कर लेना है यह एक option है I have only year of birth in आधार कुछ लोगों को उनका वर्थ डेटा पर्थ नहीं पता है इसलिए उनके आधार काट के ऊपर के वह यह का नाम टाइप है लिखा हुआ है तो इस आप्शन को क्लिक कर लेंगे चलिए हम वन बाई वन करके ये डिटेल को फिल कर लेते हैं डिटेल फिल करने के बाद साथियों यहां पे हमको एगरी हो जाना है इसके बाद कैप्चा को हमको यहां पे टाइप कर लेना है या आप OTP के जरीए भी इसको verify कर सकते हैं तो हम capture यहाँ पर type कर लेते हैं capture type करने के बाद साथियों हमको नीचे जो यह green color का option दिख रहा है link आधार इस पर हमको click कर देना है जैसे ही साथियों हम link पर click करते हैं pen link भी था आधार तो यहाँ देखने ध्यान से your request has been sent to UID AI for validation of आधार please check the status letter by clicking on link आधार hyperlink in the home page यानी हमारी request जो है कि income tax department के पास पहुंच गई है आधार और pen link करने की अब शाथियों simply हमको इसको check करने के लिए कि हमारा आधार कार्ट pen card से link खाई की नहीं है यहाँ home button पे click कर लेना है इसके बाद यह pop up है इसको हमको close कर लेना है website खुद थोड़ा सा scroll करके नीचे आ जाना है link आधार पे click कर लेना है इसके बाद साथियों सबसे ऊपर यह red color का option दिख रहा है click here to view the status if you have already submitted link आधार request यानि यहाँ पे click करिए अगर आपने आधार कार्ट को pen card से link करने की request भेज रखी है तो click here पे हम click कर लेंगे इसके बाद साथियों यहाँ पे हम अपना pen number और यहाँ पे आधार number टाइप कर लेते हैं चलिए हम one by one करके इसको टाइप कर लेते हैं आधार number और pen number को enter करने के बाद साथियों यहाँ पे view link with आधारी status हमको green वाले button पे click कर लेना है अब देखें साथियों यहाँ पे यह open होके दिख रहा है your pen is linked to आधार number dish यानि हमारा आधार काड़ pen card के साथ successfully जो है की link हो चुका है तो यह कुछ छोटे तरीके को अपना के हम बड़ी ही आसानी से अपने आधार काड़ को pen card से link कर सकते हैं साथियों अगर आपको हारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें अपने friends के साथ share करें और अगर आपके में कोई confusion है कोई सवाल है उन्हें comment box में comment करके आप हमसे अपना सवाल पूछ सकते हैं पातियों मिलते हैं अगली वीडियो में किस्याने जनकारी के साथ अब तक के लिए जया हिंद अंदे मात्रम ठेंक यूँ झाल झाल झाल